बहुत सारी महिलाओं को जो आज मैं टिप्स बताने जा रही हूँ वो उनके लिए हेल्पफुल हो सकती है। कई महिलाओं को प्रेगनेंसी कंसीव करना है, लेकिन उन छोटे-छोटे टिप्स जो कि वो नहीं जानती हैं और उनके लिए ये बहुत हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं ऐश्वर्या, बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। तो जैसे कि आप प्रेगनेंसी कंसीव करने वाली हैं, ओवुलेशन के दिन, ओवुलेशन के दिन जो है या फिर ओवुलेशन के दो दिन पहले, दो दिन बाद, यानी कि जब भी आप ट्राई करते रहते हो, ओके, दस दिनों के दौरान, उन दस दिनों के दौरान ओवुलेशन के आसपास के दस दिनों के दौरान जो आप ट्राई करते हो, रिलेशन में आते हो, तो उस वक्त आपको ध्यान क्या देना है। सबसे पहले कि ये ओवुलेशन के दिनों में आपको ट्राई करना है। ओवुलेशन का दिन तो एग्जैक्ट आप पता नहीं कर पाओगे अगर आप किट से नहीं जांच कर पा रहे हो या अपने सिम्टम्स नहीं पहचान पा रहे हो, तो ओवुलेशन का दिन जो है आपके पीरियड मिस होने से चौदह या पंद्रह या सोलह सोलहवें दिन में आपको ओवुलेशन आएगा रेगुलर पीरियड वालों को। उसके बाद ग्यारहवें से बीसवें दिन तक आप कंसीव करने के लिए ट्राई कर सकते हो। उन दौरान आपको करना ये है कि जब भी आप कंसीव करने के लिए ट्राई करते हो, रिलेशन में आते हो, तो आपको उन दौरान किस तरीके से सोना है, कौन से पोज़ में सोना है, यानी कि रिलेशन के बाद आपको कौन से पोज़ में सोना है। तो क्या होता है, जब भी स्पर्म एंटर करता है और जब वो फेलोपियन ट्यूब में एग से मीट करने जाता है, तो उसका जो है वो ऐसा होना चाहिए प्रोसेस कि वो जल्दी से स्विंग करके जाए एंड एग से जाके फर्टाइल हो जाए, एग से जाके मिल जाए। तो आपको रिलेशन के दौरान उठना नहीं है, आपको वैसे ही लेटे रहना है। एंड अगर आप चाहें तो leg up the wall position, leg up the wall जो कि फर्टिलाइजेशन के लिए, एग को मीट करने के लिए स्पर्म के साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही आपके यूट्रस को एक्टिव करता है, आपके फिलोपियन ट्यूब को एक्टिव करता है, ओवरऑल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को एक्टिव करता है कि वो अपना काम सुचारू रूप से करें। तो आपको लेग अप द वॉल, यानी कि लेग अप द वॉल अगर आप नहीं समझ रही हो तो अपने दोनों पैरों को आपको उठा लेना है। आपको अपने कमर के पास एक पिलो रखना है, बिल्कुल गद्देदार, बिल्कुल सॉफ्ट पिलो रखें, बिल्कुल ज़्यादा हार्ड रखोगे तो फिर आपके कमर में पेन हो जाएगा। तो सॉफ्ट पिलो को वहाँ रखना है। एंड उसके बाद आपको वो लेग जो है, अपना दोनों पैर जो है किसी वॉल के सहारे या फिर चेयर के सहारे आप अपने पैर को स्ट्रेट करके खड़ा रखे रहें। खड़ा रखने का अंतराल कितना होना चाहिए, कितने देर तक आप ये जो है ये पोज़ में आप सोई रहेंगी, तो आपको पंद्रह से बीस मिनट तक सोना है। अगर आप leg up the wall position नहीं कर रही हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके पैरों में दर्द है या फिर कोई भी पैरों में चोट है या किसी भी कारण आप leg up the wall position नहीं कर पा रही, देन आपको उसी तरह जो है फ्लैट होके सोए रहना है। फ्लैट होके आप सो सकती हैं पंद्रह से बीस मिनट तक। वैसे तो एक स्पर्म जो है ईजिली जाके आप एक से मिल जाता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ बोलूँगी मतलब दो से तीन मिनट में जो है वो एग को ढूंढ के उससे मिल जाता है, लेकिन फिर भी आप 15 से 20 मिनट तक फ्लैट पोजीशन में, यानी कि पीठ के बल उसी करवट में आप सोए रहें तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। अब उसके बाद ये है कि ओवुलेशन डेज़ के जितने दिन भी आप कंसीव करने के लिए ट्राई करते हो, ग्यारहवें से बीसवें दिन तक, उन दौरान आपको इसी तरीके से फ्लैट पोजीशन में सोए रहना है। उसके बाद फिर पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप अपने प्राइवेट एरिया को क्लीन कर सकते हो, जिससे कि आपको इन्फेक्शन ना फैले। तो ये काम आप ज़रूर से ज़रूर करना। कंसीव करने के लिए ये बहुत ही अच्छा उपाय है एंड ओवुलेशन डेज़ में अगर आप ये करते हो तो कंसीव होने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो ये काम ज़रूर करना। उसके बाद अपने डाइट पर ध्यान देना, योगा करते रहना, कोई टेंशन नहीं लेना, अपने लाइफस्टाइल को बेहतर रखना, तो कंसीव होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।